हाई फ्रेंट्स आपका स्वागत हमायी चनल महा माय सेलेक्षल में दोस्तों मैं सागर आज आपके सामने बिहार एकसाइस का जो सब इस्पेक्टर का प्री का जो रिजल्ट आया आज मैं बताऊंगा कि मेंस के लिए आप कैसे त्यारी करें आपका एक्जाम पैटर्ण क्या हो जिसमें हिंदी स्पेशिर हैं सौ कोर्षान के जिसके लिए 200 निदाहर्ट किया गया है और 2 घृंटा दिया जाएगा पहला पेपर रफ्रेंट वह सिर्फ क्वैलिफाइन नेचर का है आपको 20% नंबर लाना है पास करने के लिए यह क्या है क्वैलिफाइन नेचर का एकशाम ह reasoning and mental ability, तो यह सब इसके अंतरगत आएगा, अगर बात करें, नबर ओफ कोसें तो सो कोसें में रहेगा, जिसके लिए 200 marks निर्जाहित किया गया है, दो घंटा इसका time duration है, अब बताओंगा मैं कि क्या syllabus आपको पढ़ना है, पेपर वन का पहले बात करें जिसमें हिंदी है आपक संदी वाक्यों में, समास, त्रिलिंग, आयम, पुलिंग, यह आपको हिंदी के लिए पढ़ना है, फ्रेंट, हिंदी का यह syllabus है, नेक्ट बात करते है, पेपर 2 का जिएक, अगर बात करें फ्रेंड, तो जनरल स्टैडिस में आपका, इंडियन हिस्टी से पुसर रहेगा, इ ने करेंजन चर्शा में चरसी के बारे लांस, हान अर्ट के बारे में लाश्टी से पाइनी आपकर आपbugज पढ़ना रहेगा है, एस्टी से अन आपका जी पर इह स्क यहилисьटी स्पादें अवानस, अब टेंट फेंट, हिंग, हूपा महीं यह नचिस मेंुहा है। problems on ages, bar graph, pictorial graph, pie chart and di, ये एक chapters आपको पढ़ना होगा mathematics में, next बात करते है, reasoning of mental ability का तो analogies, similarities and differences, space visualization, problem solving, analysis, judgment, decision making, visual memory, discriminating, observation, relationship, concepts, verbal figure, classifications, mathematical number series, non-verbal series, okay, ये आपको पढ़ना है reasoning, और फ्रेंट्स एक और है general science में जिसमें आपको biophysics chemistry पढ़ना होगा, तो फ्रेंट्स ये है आपका syllabus, paper 2 के अगर आपका premium हो गया है, बिहार एक size में, तो आप इसकी तयारी में लग सकते हैं, आपके paper 2 के तयारी में, जिसका मैंने आपको syllabus बता दिया, तो फ्रेंट्स मैं आसा करता हूँ, ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा, हमसे जूरे रहने के लिए महा माय सेलेक्शन सब्सक्राइब कीजिए, और हमें motivate करने के लिए like बटन दबाईए, किस तरह के वीडियो तो आपके लिए लाता रहूँ, thank you.